ये वीडियो मैं अलग से ऐड कर रहा हूँ बना के। मैं इससे पहले christian missionaries कैसे कन्वर्ट कर रहे हैं और किस किस को कन्वर्ट कर रहे हैं और किस तरीके से उनका काम डेमोग्राफी को बदलने में लगा हुआ है, उसमें मेरी वीडियो आगे आएगी पूरी पूरी इस इसी फ्लो में। ये वीडियो मैं अलग से इसलिए ऐड कर रहा हूँ कि अभी अभी मैंने सुब्रमण्यम स्वामी का ट्वीट देखा और उनका ट्वीट ये कहता है कि सेंट स्टीफन कॉलेज अपने फाइनेंस का 95% सरकार से लेता है और 50% सीटें क्रिश्चियंस के लिए रिजर्व रखता है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आप कब इस पर एक्शन लेने वाले हैं कि जो हमारे बीच जो क्रिश्चियंस का एजुकेशन सिस्टम घूम रहा था, अभी तो खैर नई पॉलिसी आई है, काफ़ी बदलाव होगा, लेकिन उनकी जो उनका जो ब्रेन वॉशिंग का सिस्टम है जो हर क्रिश्चियन मिशनरी स्कूल में और हर christian कॉलेजेस में ये चलता आ रहा था, लेकिन हमने कभी उस एंगल से सोचा ही नहीं। हमें पर्टिकुलरली किसी जोसेफ या किसी शाहरुख खान से दिक्कत नहीं है, हमें उसकी christian या मुसलमान होने से दिक्कत नहीं है, एज लॉन्ग एज हमारे पर्सनल लेवल पे और देश के लेवल पे वो कुछ प्लान ना कर रहा हो या फिर उसके कोई एंटी इंडिया थॉट्स ना हो या वो अपने पर्टिकुलर फेथ को फॉलो करते हुए कोई डेमोग्राफी बदलने की प्लानिंग ना कर रहा हो, तब तक वो ठीक है। वो है, वो हिंदू है, वो हिंदुस्तानी है, वो उसके पूर्वज यहीं के रहे होंगे, उसका उसका उसकी चमड़ी गोरी नहीं है, उसका एक्सेंट गोरों वाला नहीं है, उसके सिर्फ अपने नाम बदलने से, मज़हब बदलने से वो वो नहीं हो जाता। लेकिन द थिंग इज़, जब वो अपने थॉट प्रोसेस को डेमोग्राफी बदलने में, एंटी इंडिया होने में, एंटी हिंदू होने में, देश की सभ्यता को ख़त्म करने में वो काम लाता है, वो लोग काम आते हैं, तो ये खतरे की बात है, ये क्वेश्चन करने की बात है। मैं किसी रिलीजन के ख़िलाफ़ नहीं, मैं उस थॉट प्रोसेस के ख़िलाफ़ हूँ जो एंटी इंडिया है और इस सभ्यता को दीमक की तरह चाटने में लगा हुआ है। आप इस ट्वीट को सुब्रमण्यम स्वामी के जाइए, देखिए, शेयर करिए, सरकार से एक्शन की डिमांड करिए, और अगर एग्री करते हैं तो मेरी वीडियो को भी शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में बने रहिए, मिशनरीज वाला मुद्दा आगे आएगा।
हिंदू भाइयों, शेर बनो, जवाब दो, ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
हम लोग पूरे टाइम पूरे टाइम jihad, लव jihad, कन्वर्जन, किसी ने किसी को मुसलमान बना दिया, ये हम लोग हमेशा ये बातें करते हैं ना, लेकिन क्या कभी हम लोगों ने ये सोचा कि क्रिश्चियनिटी, christian missionaries साइलेंटली लगे हुए हैं, सॉफ्टली लगे हुए हैं, बिना ऊपर आए, बिना कोई कोई बवाल किए, बिना किसी मेन स्ट्रीम मीडिया का मुद्दा बने, कन्वर्ट करते हैं धड़ाधड़। इवन उनसे ज़्यादा जो islam को मानने वाले कन्वर्ट करते हैं, मौलवी मौलाना चुप्पे चुप्पे जो रेडिकल लोग हैं।
बड़ी तादाद में करते हैं। साउथ जो हमारा है, केरल, कर्नाटका वगैरह, ये सब जो साउथ का हिस्सा है हमारा, गोवा हो गया, ये मैक्सिमम कन्वर्ट हो चुका है। लेकिन कभी किसी ने इस मुद्दे को नेशनल इशू बनाने की कोशिश भी नहीं की, कोशिश भी नहीं की। अगर आप मुझसे एग्री करते हैं तो मेरी वीडियो को शेयर करिएगा, लोगों की नॉलेज में अगर आता है, और ट्विटर पर ट्रेंड कराइए कुछ ऐसा। अगर मुझे कोई अच्छा सा हैशटैग नज़र आया तो मैं डिस्क्रिप्शन बता दूंगा। कुछ ऐसा ट्रेंड कराइए, उस पर कुछ ऐसी बातें करिए कि लोगों की आंखें खुले कन्वर्जन के अगेंस्ट जो christian missionaries करते हैं। क्योंकि अगर आपका मज़हब इतना ही अच्छा है तो लोग खुद जानेंगे, खुद क्यूरियोसिटी से अप्रोच करेंगे और खुद एक्सेप्ट करेंगे। आपको दर बदर जाके उनको आ, उनकी गरीबी का फ़ायदा उठा के उनको आप रोटी चावल कपड़ा इज्जत पैसे की लालच दे के कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये आपकी कमज़ोरी दर्शाता है, ये मैं सबके लिए कह रहा हूँ जो भी कन्वर्ट करने में लगे हुए हैं, ये आपकी कमज़ोरी दर्शाता है, उनकी नहीं। आप उनकी कमज़ोरी का फ़ायदा सोचते हैं कि आप उठा रहे हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं कर रहे हैं। आप अपनी दिखा रहे हैं कि हमारा मज़हब, हम जिस मान्यता को मानते हैं, हम जिस फेथ को मानते हैं, वो इतना कमज़ोर है कि हमें फैलाना पड़ रहा है। आपको कभी पता चला, कभी एहसास भी हुआ कि दुनिया में कितने लोग sanatan dharm को अपना रहे हैं? वो खुद क्यूरियोसिटी से समझते हैं, सुनते हैं, इंडिया आते हैं, भारतीयता को अपनाते हैं, और वही हिंदुइज्म है, वही सनातन है। बुद्धिज़्म इतनी तेज़ी से फैला कि पूरे एशिया में फैल गया और जापान तक चला गया, यहीं से निकला। कोई आ, उनको बेवकूफ़ बना के पढ़ाने नहीं गया था और आ, तलवार के ज़ोर पे कन्वर्ट नहीं करता या पैसे या लालच या गरीबी भूखमरी के दिखा के। लेकिन islam और क्रिश्चियनिटी को बेवकूफ़ बना के फैलाया जा रहा है, सबसे ज़्यादा हमारे देश में हो रहा है, तो हमें ही रोकने की ज़रूरत है और हमें इतना प्रोएक्टिव होना पड़ेगा कि आपके जो आसपास के, सिर्फ मैं आपको कुछ तरीके बताना चाहता हूँ ये कैसे रुकेगा। आप जो आपके जो आसपास के लोग होते हैं, जो आ, मैं वो ये वर्ड्स नहीं यूज़ करना चाहता, वो डिज़र्व नहीं करते ये वर्ड, जो गरीब, दलित, पिछड़े, S C, S T, O B C, मैं ये इन्हीं वर्ड्स की बात कर रहा था। मैं ये वर्ड इसलिए नहीं यूज़ करना चाहता क्योंकि जन्मजात ना कोई ब्राह्मण होता है, ना कोई वैश्य होता है, ना शूद्र होता है, ना क्षत्रिय होता है, ना दलित होता। कुछ जन्मजात कुछ नहीं होता। हर चीज़ की अपनी परिभाषा है, हर चीज़ की अपनी ड्यूटी है, वो है धर्म। तो अगर आपके आसपास कोई दिखे जिसको आ, जिसकी लोकेलिटी में कुछ christian missionaries एक्टिव हो, आप पूछिए कि कोई आपको ऐसा करने देता है, क्योंकि मुझे पता है। आप सोच रहे हो कि मैंने ये एग्जाम्पल क्यों दिया, मुझे पता है। आ, मेरे जो काम करने आती हैं उन्होंने बताया कि उनको लोग, कुछ लोग मंदिर जाने से मना करते हैं। उनको लोग कहते हैं कि मंदिर मत जाओ, चर्च जाओ। उनको लोग कहते हैं कि तुम्हें नाम बदलने की भी ज़रूरत नहीं है, बस ये मत करो, ये करो। आप इस चीज़ को ध्यान दीजिए, उनसे बात किया करिए, उनको खुश करने के लिए, उनको सेटिस्फाई करने के लिए, उनको सम्मान देने के लिए हर महीने, हर साल कुछ ना कुछ एक ऐसा स्टेप लिया करिए कि उनको ये ना फील हो कि उनकी खुद की कम्युनिटी, उनके खुद के लोगों ने उनको बिल्कुल अलग थलग कर दिया है।
उनको वो दे दीजिए जिसके वो हकदार हैं। बस मैं इतना और कुछ नहीं कह रहा, ये कन्वर्जन वहीं रुक जाएगा। क्योंकि जब मिशनरीज कन्वर्ट करने आएंगे तो यही लोग यही लोग थप्पड़ मार के रोकेंगे। आपको जान के ये हैरानी होगी, आपने उस एंगल से कभी नहीं सोचा होगा कि bharat के सारे दलित S C, S T, O B C maximum आबादी के नाम के आगे पीछे ही किसी ना किसी देवता का नाम होता है। राम, कृष्ण, भगवान दास, शिवदास, शिवशंकर, ऐसा करके। कभी तो नोटिस करिए ये बात कि जितने बड़े वो सनातनी हैं, जब जो अपने नाम के आगे भगवान का नाम लगा के घूमते हैं, उनसे बड़े आप कैसे हो गए? और ऊंच नीच का खेल तो हमारे बीच डिफरेंस पैदा करने के लिए लाया गया था, हम लोगों ने अब तक पनपने कैसे दिया? कई केसेस मैंने सुना है कि मंदिर में जाने से रोक दिया जाता है। कहाँ लिखा है कि मंदिर में कोई नहीं आ सकता है? मंदिर में तो किसी दूसरे मज़हब के आने वाले को नहीं रोका गया, तो हम अपने ही वाले को रोक देते हैं। क्यों? आपको ये हक किसने दिया? आप समझ नहीं रहे हैं ये कितना बड़ा वायरस है कि हम लोग bharat में हम लोग कम होके रह जाएंगे सिर्फ अपने ही भेदभाव की वजह से, और वो लोग, वो आक्रांता, वो अब्राहमिक रिलीजन वाले उस हद तक बड़े हो जाएंगे, उस हद तक फैल जाएंगे। लोगों को एक्सेप्ट करना ये रियलिटी है, हार्श रियलिटी है, चाहे कोई उन्हीं में से एक देख रहा हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो लोग उस हद तक बढ़ बढ़ जाएंगे कि जैसे बाकी देशों में हुआ ना, इजिप्ट में इजिप्शियन ख़त्म हो चुके हैं, islam है वहाँ पे, जो जितनी इस्लामिक वर्ल्ड है, जितना ये जो christian का जो पूरा ये यूरोप, ये सब ये सब जो जगह हैं, आप लोगों को क्या लगता है कि वहाँ हमेशा से वो लोग थे? इन्होंने खुद को बढ़ाया है, एक्सपेंड किया है, फैलाया है, चाहे मार काट करके, चाहे लालच दे के। कोई एक्सेप्ट नहीं करना चाहता प्यार से क्रिश्चियनिटी या islam, मैं बता रहा हूँ। और bharat का, bharat की सीमा का, bharat की पैदाइश, एक भी इंसान, ह्यूमन बीइंग, कोई भी उसके पूर्वज कभी भी christian या मुसलमान नहीं थे। तो अगर कभी थे ही नहीं तो आज तुम कैसे हो, इस पे डाउट करो, उनसे सवाल पूछो कि आप कब कन्वर्ट हुए, आपके पिताजी, आप उनके पिताजी को क्यों होना पड़ा कन्वर्ट? हम अगर हम कन्वर्ट नहीं है तो हम अरब से कैसे आए, अरब वर्ल्ड से कैसे आए, हम उस जगह से कैसे आए अगर हम कन्वर्ट नहीं हुए तो? और अगर हम कन्वर्ट हुए तो हम तो फिर तो लायक ही नहीं किसी चीज़ की, हमारी तो इज्जत भी नहीं अरब वर्ल्ड में, जहाँ से islam की पैदाइश हुई है और जहाँ से क्रिश्चियनिटी की पैदाइश हुई है, आप जानते ही हैं। तो वहाँ से भी यहाँ वाले शकल सूरत से आप अगर वो नाम ना बताए, आपको अपना मजहब ना बताए, तो किसी भी christian को आप hindu मान लेंगे। लेकिन अब बकना शुरू करेगा, नाम बताएगा तो ये कुछ जॉन और ये और वो अजीब अजीब से नाम होते हैं। ऐसे नाम वालों पे तो हंसी आती, शकल देखो कैसी टमाटर जैसी, और नाम रखे हैं जॉन, डेविड और पता नहीं क्या क्या अजीब अजीब से नाम होते हैं। मैं नहीं चाहता कि हमारी बेवकूफ़ी से हम अपने लोगों को खो दें, इसलिए आप वीडियोस को शेयर करिए, मेरी नहीं तो हर उस वीडियोस को जिससे लोगों को जागरूकता मिले, लोग जागरूक हों और इस चीज़ से खुद को बचाएं और अपने भविष्य को बचाएं। अगर हम अपनी डेमोग्राफी बचाना चाहते हैं, आज इसे लगना पड़ेगा। बहुत लोग दसों साल पहले से लगे हैं, आप अब जागे हैं तो आप आज से लगे। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta.
Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando.
Hindu भाइयों शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।